Hello friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is Sahil Malik, your host and your vet. तो गाइस आज की जो वीडियो है मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर है, because guys आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि simple indigestion in dog क्या होता है। तो गाइस मैं आपसे आशा करता हूं आप इस वीडियो का एंड तक देखेंगे और ऑब्जर्व करेंगे जो भी पॉइंट्स मैं आपको बताऊंगा। तो गाइस ये जो कंडीशन है, कई बार क्या होता है, आपका जो dog है खाना खाता है उसके इमीडिएटली तुरंत बाद ही आपका dog vomit कर देता है। तो गाइस ये एक कॉमन एक कंडीशन है जो सभी dog के साथ ऐसा होता है। मेरे पास भी एक पेट है, मेरे पेट के साथ भी ऐसा हुआ था। तो गाइस उसका आज मैं आपको सॉल्यूशन और साथ में कुछ ऐसे सिम्टम बताने वाला हूं जिससे आप पता कर सकते हो कि simple indigestion मेरे dog को हुआ है या नहीं हुआ। बेसिकली गाइस जो सिंपल जो Indigestion होता है ये एक टाइप का गैस्ट्रिक डिस्ट्रेस होता है, जैसा कि आपको स्क्रीन पर भी नजर आ रहा होगा। अगर गाइस dog के बॉडी के अंदर, dog के बॉडी के अंदर जो स्टमक जो रीजन है जिसके अंदर इंटेस्टाइन है, लार्ज इंटेस्टाइन है, स्मॉल इंटेस्टाइन है, उनके अंदर कुछ ऐसी प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है तो गाइस उसकी वजह से ही आपका जो dog है Indigestion नामक एक कंडीशन से सफ़र कर रहा है। मेनली गाइस अगर हम इसके पीछे रीज़न की बात करते हैं तो गाइस इसमें एक रीज़न आता है कि आपका जो dog है कई बार स्पॉइल्ड फूड खा लेता है, यानी स्पॉइल्ड फूड यानी जो ख़राब फूड जो होता है वो खा लेता है। अगर गाइस आपका जो dog है फूड खाने में यानी जो भी आप उसे खाना दे रहे हो बहुत ज़्यादा जल्दबाजी कर रहा है तो उसके अंदर भी Indigestion होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाते हैं। कई बार जो आपका जो dog है बहुत ही ज़्यादा खाना खा लेता है तब भी Indigestion हो सकता है। और कई बार क्या होता है गाइस, अलग अलग टाइप के जो फीड है आपका जो dog खा लेता है तब भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। बेसिकली गाइस इसका एक प्रिकॉशन अगर मैं आपको पहले ही बताऊँ तो गाइस इसके अंदर आपको उसकी डाइट में इमीडिएटली कोई भी चेंज नहीं करना है, आपको गाइस धीरे धीरे दूसरी डाइट के ऊपर अपने dog को लेके आना है। तो गाइस अगर हम बात करते हैं वो मेन ऐसे रीज़न कौन से हैं जिसकी वजह से आपका जो dog है Indigestion से सफ़र करता है। तो गाइस पहला रीज़न ये है कि आपके dog की बॉडी के अंदर स्टमक के अंदर एसिड की फॉर्मेशन बननी स्टार्ट हो जाती है, यानी too much amount of acid formation in dog stomach. और साथ में ही गाइस क्या होता है, अगर आपके dog के स्टमक में किसी भी तरह की इन्फ्लामेशन है तब ये प्रॉब्लम आ सकती है। अगर आपके dog की इंटेस्टाइन में इन्फ्लामेशन है तब भी ये प्रॉब्लम आ सकती है, जिसको बेसिकली एंट्राइटिस भी बोल देते हैं। अगर गाइस हम सिम्टम्स की बात करेंगे तो गाइस आपको अपने dog की माउथ से एक बैड स्मेल क्रिएट होती नजर आएगी, यानी बहुत ही एक भद्दी सी एक स्मेल आएगी। इसमें गाइस क्या होता है, आपके जो dog का बिहेवियर भी चेंज हो जाएगा। बेसिकली की बात है लॉस ऑफ एपेटाइट भी होगा, यानी उसे भूख लगना बंद हो जाएगा। और कई कई बार ना इसको हम फ्रीक्वेंट एपेटाइट भी बोल देते हैं कि आज उसने खाया, कल नहीं खाएगा, फिर परसों खाएगा, फिर से वो वोमिटिंग कर देगा। तो वो एक simple indigestion हो सकता है, ध्यान रखना इस पॉइंट को।
आपका जो dog है वॉमिटिंग करेगा, डायरिया होगा, डायरिया मीन्स यानी लूज मोशंस लगेंगे और बहुत ही पतले वाले भी हो सकते हैं। इंटेस्टाइनल अपसेट हो सकता है, यानी इंटेस्टाइन में किसी भी तरह का कोई भी बैक्टीरियोलॉजिकल इफेक्ट होने की वजह से भी अपसेट हो सकता है और simple Indigestion के अंदर भी ये जो है होता है। और साथ में ही गाइज आपका जो dog है वेट लॉस हो जाता है आपके dog का, यानी आप जितना मर्जी उसे खिलाओगे उसको लगेगा नहीं, पचेगा नहीं, तो वैसे ही सिंपल सी बात है उसका तो वेट तो जो लॉस होना ही है। कई बार गाइस क्या होता है, हम पार्क वगैरह में हमारे जो dog को घुमाने लेके जाते हैं, तब गाइस आपका जो dog है कई बार खा लेता है उसको ग्रासेस को, यानी हरी जो घास होती है, तो उसकी वजह से स्टमक के अंदर ब्लोट की फॉर्मेशन हो जाती है, जिसे हम बेसिकली टिम्पैनी बोलते हैं लार्ज एनिमल्स के अंदर। इसका मतलब मैं आपको बताऊं, accumulation of the gas in the dog stomach. अगर dog के स्टमक के अंदर गैस फिलअप हो चुकी है तब ये कंडीशन डेवलप होने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। और कई बार गाइस क्या होता है, अगर मान लो वो गैस डेवलप हो गई है, वो पास नहीं कर पाएगी, यानी फ्लक्चुएंस होगा बहुत ज़्यादा गैसेस का, जिसकी वजह से भी आपका जो dog है vomit कर देता है। आपने अगर उसे खाना खिलाया तुरंत वो बाहर निकाल देता है। और बेसिकली गाइस इसके अंदर एक हार्ट बर्न दिखता है और एसिड रिफ्लक्स मैंने आपको पहले भी बता दिया, एसिडिटी बन जाएगी, पेट के अंदर बहुत ही ज़्यादा एसिड की फॉर्मेशन हो जाएगी, जिसकी वजह से simple Indigestion हो सकता है। अगर एसिड बना है तो जैसे ह्यूमन बींग्स के अंदर भी होता है, पेट के अंदर अंदर अगर एसिड बन गया तो वो वॉमिटिंग क्रिएट करता है। अगर गाइस वॉमिटिंग हमारे अंदर क्रिएट हो रही है तो हमारे dog के अंदर भी होगी, जो नोजिया की जो फीलिंग है वो जन, वो जनरेट होना नॉर्मल सी बात है। तो गाइस अगर हम इसके प्रिकॉशंस की बात करें, because guys treatment से पहले प्रिकॉशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपके लिए, अगर आप एक dog ओनर हो, dog लवर हो। तो गाइस पहला पॉइंट आपको ये ध्यान देना है, आपको अपने dog की डाइट को इमीडिएटली बिल्कुल भी चेंज नहीं करना। ये पॉइंट मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, अब मैं रिपीट कर देता हूँ, इमीडिएटली आपको डाइट को चेंज नहीं करना है। यानी गाइज अगर आप उसे पेडिग्री दे रहे हो और अगर आप चाहते हो कि मैं इसे रॉयल कैनिन दूं, तब गाइज उसको धीरे धीरे दूसरे फूड पर लेके आओ। और गाइस ये ज़रूर ध्यान देना है, कोई भी बाहर की जो चीज़ है, कई बार गाइस क्या होता है हम फास्ट फूड वगैरह बहुत खाते हैं, आपको अपने dog को बिल्कुल नहीं देना है, मसाले वाली चीज़ें नहीं देनी है, आपको हेल्दी फूड ही अपने dog को देना है। जो dog feed आता है या dog के जो प्रोडक्ट्स वगैरह आते हैं आपको वही अपने dog को देना है। आपको अपने dog को किसी भी तरह का कोई भी गला सड़ा फूड नहीं देना है, कोई भी बासी रोटी वगैरह बिल्कुल भी नहीं देनी है। चावल जो होते हैं आपको बिल्कुल फ्रेश ही देना है, फ्रेश बॉयल करके आप दो, कच्चे नहीं देने हैं आपको बिल्कुल भी। आप जब उसे पानी पिला रहे हो तो उसके सराउंडिंग में जो पानी होना चाहिए बहुत ही साफ़ सुथरा होना चाहिए, बहुत ही प्योर होना चाहिए, उसके अंदर किसी भी तरह की कोई भी गंदगी नहीं होनी चाहिए। आपको एक हाइजीनिक कंडीशन मेंटेन करके रखनी पड़ेगी, तब जाके आपका जो dog है simple Indigestion नामक इस कंडीशन से सफ़र नहीं करेगा। और गाइज ये जो प्रिकॉशन है ना, यही एक ट्रीटमेंट है। बट एडिशनली मैं आपको एक सिरप बताता हूं, जैसा कि स्क्रीन पे आपको नजर आ रहा होगा, जाइमोपेट नाम से ये सिरप आती है, आप अपने dog को दे सकते हैं। इसको गाइज आपको कैसे देना है, आपको अल्टरनेटिव डेज पे देना है, यानी अगर आज आपने दी है तो कल का गैप देके आप परसों देना है। और गाइज इसकी अगर मैं आपको डोज रेट के बारे में बताऊं तो गाइज बेसिकली वैसे सिरप के ऊपर भी आपको अवेलेबल हो जाएगी, बट एक आइडिया वाइज अगर मैं आपको बताता हूँ, अगर आपका जो dog है वो थ्री मंथ का है तब गाइज आप अपने dog को वन एम एल दीजिए, यानी एक स्पून भी दे सकते हैं आप या टू स्पून भी दे सकते हैं, यानी वन एम एल की मेजरमेंट करके आप अपने dog को ये पिलाएं। और अगर आपके dog जो है सिक्स मंथ का है तब आप दो एम एल दीजिए। और गाइस अगर आपका जो dog है वन ईयर का है या इससे ज़्यादा है तब आप गाइस तीन से चार एम एल भी कर सकते हैं अपने dog की, अपने dog की दिनचर्या में आप इसको ऐड कर सकते हैं। तो गाइज मैंने ये जो डोज रेट बताई है बिल्कुल ही कम बताई है, अगर ज़्यादा बताऊंगा तो कुछ और भी प्रॉब्लम होने के चांसेस हो जाते हैं। अगर simple Indigestion है तब गाइज आपको इसी डोज रेट को फॉलो करना पड़ेगा, अगर आप ज़्यादा दोगे तो वो एक अलग सिचुएशन होती है, आपके जो vet प्रिस्क्राइब करेंगे तभी आपको वो चीज़ें फॉलो करनी है। आज की वीडियो के अंदर मैंने आपको जितने भी जो पॉइंट्स बताए हैं मैं आशा करता हूं आपके लिए यूज़फुल रहे होंगे और गाइज आपको इसका एक सॉल्यूशन भी पता चल गया होगा। तो गाइज हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट ज़रूर करें। और गाइज हमारे चैनल को आप इतना स्प्रेड करें कि सभी लोगों की हेल्प हो, उनको बेसिकली dog की केयर के बारे में पता चले कि अगर आप एक dog ओनर हो, dog को पाल रहे हो तो हमें क्या क्या केयर रखनी है, किन किन प्रोडक्ट्स का यूज़ करना है, और कुछ हम मेडिसिन से रिलेटेड भी और कुछ हम कुछ बीमारियों से रिलेटेड भी वीडियोस बनाते रहते हैं जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। Thank you so much for watching this and please do like, subscribe, comment and share. Thank you so much.